नमशकार खबर नारणपूर कस्बे से नारणपूर को नगरपाली का बनाने की गोशना ग्रामिणों में खुसी की लहर राजस्तान विदान सबा में राज्य सरकार द्वारा गुद्द्वार को अपने पहले बजट में पुप मुख्यमंत्री दिया कुमारी द्वारा ग्राम पंचेत नारणपूर को नगरपाली का बनाये जाने की बड़ी गोशना के बाद कस्बे के ग्रामिणों में भाजपा का कारे करताओं में खुशी का माउल है ग्रामिणों ने बताया कि ग्राम पंचेत नारणपूर को नगरपाली का बनाये जाने की पुरानी मांग बानसुर विदायक देवी सिंग सेखाउत दोवारा पूरी किये जाने पर ग्रामिणों मुख्यमंत्री बजनलाल शर्मा और छे जैसे ही छेत्र के लोगों को ग्राम पंचेत नारणपूर को नगरपाली का बनने का समाचार मिला तो लोगों में खुशी की लहर दोड़ गई लोगों ने पटा के छोड़ में मिठाई बाटकर खुशी का इजहार किया है इस मोके पर सरपंच प्रतिनीडी बवानी संकर सै मनोहर लाल, गिर्राज जेसिबी, हनुमान पाप्ट्यान, बुद्दाराम यादव, रामु दैया, रोहिता सैनी, महेश स्रिवास्तव, ललते सोनी, अनिल गर्ग, पपी चोधरी, महेश योगी, अरजुन लाल यादव सहीत बड़ी संख्या में बादपा कारेकरता देवी सिंखो जी आज गाओं को सहर में सहर बनाया गया है, सहर बनाने की गोषना जो सरकार दो रखी गई है, उसके लिए मैं अमारे विधायक स्विल्मान देवी सिंख़ जी का हिदे से आभार वक्त करता हूं, दन्नेवार गयापित करता हूं और रास्तान सरकार का भी दन्यवार ग्यापित करता हूं और विदायक साथ भी नानपूर से आते हैं उनका गाउं भी नानपूर में पढ़ता है बहुत-बहुत दन्यवार पहले बजट के अंदर सिर्वान भजनलाल जी शर्मा हमारे विदायक देवी सिंग सेखावत जी ने जो काम किया है वो आपार खुशी की बात है पूरी जनता इनका गुंगान कर रही है कि पहले बजट में बहुत ही जल्दी इतनी शांदार प्रोग्रेस किया है कि हमें नगर पाइक मोदे इसी तरह से इस चेत्र का तेजी से विकास की गंगां को बहाते रहे और हम आयसा करते हैं कि हमारे पंचाय समीती वी अतिशिग्र यहां खुले हमारे सभी गाहांवालों की तरफ से सभी जितने लोग जो यहां पर पूरे गाहां में चर्चा का विसा है कि क्या स्वाड वाला नारायनपूर जो बड़ा शहर बड़ा बड़ी सुटी है जाके आइस है सबसे ज्यादा टीचर से यहां पर और उसमें जो है यह खुशी की लहर मिली है यह बहुत ही बहुत हम विदायक मोदे सीम साब का और सांसे साब का भी मैं अभी नंदन करता हूं हमार इसी तरह से चैरो बजट में और भी कुछ मिलता रहे धन्यवाद नारायनपूर तैसिल दोनों का मुख्य मंत्री और हमारे प्रिविधायक का बहुत ही जोर सोर से उनका हार्दिक स्वागत करता है कि हमारे इस शेत्र के अंदर जो कारिकरम उन्होंने प्रथम बजट में सर इस कारि से वन्चित चल रहा था आज भारत्य जन्ता पार्टी के प्रथम बजट सद्वेशन में ही ये घोश्ण होने पार पूरे छेत्र में पार खुशी है सभी विधायक मौदे और राजस्तान सरकार का बहुत बहुत अभिनांदन और बहुत बहुत धन्यवाद